हेलो एवरीवन, के मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही Brilliant Organizers हमारे घर के लिए, जो हमें बहुत ही यूज़फुल होंगे हमारे किचन में, हमारे घर में और स्पेस सेविंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये बास्केट है, ये एक रैक जो ऑनलाइन बहुत ही इजी अवेलेबल है। स्पेशली इसे तो फ्रिज में हम organize करने के लिए रखते हैं, बट हम इसे किचन में भी रख सकते हैं। स्पेशली जो स्मॉल किचन होते हैं उसे हम उसके रैक हम बहुत ही आसानी से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। ये देखिए एस इस तरीके से इसे यहाँ पे organize किया गया है। यहाँ पे अंदर आप बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं, जैसे कि हमारे मसाले पैकेट आते हैं छोटे-छोटे, या छोटे-छोटे डिब्बी होती है जिसमें हम सामान रखते हैं। तो ये देखिए स्पेस भी बिल्कुल ये ज़्यादा नहीं ले रहा है और ये बहुत ही अच्छे से एक जगह पे सेट हो गया है। बस कोई भी चीज़ें हमें निकालना हो तो हमें बस उसे निकालना पड़ता है और अंदर हाथ डाल के आप निकाल लीजिए। तो ये एक बहुत ही अच्छा मुझे लगता है स्पेशली किचन में organize करने के लिए। नेक्स्ट ये वाला है स्टोर कंटेनर, जो बहुत सारे आ जाते हैं। इसमें वेजिटेबल्स भी आते हैं, फ्रूट्स भी आते हैं, ये बहुत सारी चीज़ें बिस्किट्स वगैरह आती है। इसे हम ऐसे ही रख सकते हैं और जब भी ज़रूरत पड़े इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे हम स्टोर करने के लिए बहुत सारी चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे छोटे-छोटे मसाले के पैकेट्स आते हैं वो मैंने इसे स्टोर किया है इसके अंदर। और बहुत सारे पाउचेस आते हैं उसे भी आप स्टोर कर सकते हैं, ऐसे कॉफ़ी के, सॉस और चॉकलेट्स, बहुत सारी चीज़ें। और इससे थोड़े से बड़े कंटेनर भी अवेलेबल होते हैं, वो भी हमारे घर में बहुत सारी बहुत बार आ जाते हैं, तो उसे मैं भी संभाल के रखती हूँ। और फिर ये सब जो स्पाइस जो एक्स्ट्रा बच जाते हैं ना, वो सब मैं ऐसे स्टोर कर देती हूँ। चाहे तो हम पैकेट में भी दूसरे कंटेनर में भी रख सकते हैं, लेकिन एक जैसे पता रहता है कि हाँ इस पैकेट में, इस बॉक्स में मसाले हैं सारे, और हम बहुत ही इजी एक्सेसिबल होते हैं और हम हाथ में आराम से ले सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे दो कंटेनर्स अगर आपके घर में आएँ तो आप इसे इस चीज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही काम आएंगे। और कोई भी टाइप के कंटेनर हो, हम उसे अब DIY करके या ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल में ला सकते हैं, ज़्यादा यूज़ में ला सकते हैं। और ये बहुत ही ब्रिलियंट ऑर्गेनाइज़र बन जाता है हमारे घर के लिए, हमारे किचन के लिए।
तो चलिए नेक्स्ट ऑर्गेनाइज़र पे चलते हैं और वो, वो है ये। ये एक ऑर्गेनाइज़र तो नहीं है, लेकिन हाँ ये आप गेस कीजिए ये क्या है। चलिए मैं ही बता देती हूँ। ये है, इसमें हम रखते हैं बटर, जो ब्रेड पे लगाते हैं ना बटर। बहुत सारे लोगों को ये एक हो जाती है गलतफहमी कि आप ये जो कंटेनर है इसके अंदर बटर रखिए, बट नहीं, बटर इसके अंदर रखा जाता है, जो वाइट कलर का जो आ रहा है ना लिड, उसके अंदर, और इसे इस तरीके से ढका जाता है। तो क्या होता है ना, जब हम इसे ओपन करेंगे तो ये खुलेगा और बटर उसके अंदर ही रहेगा और लगाने में आसानी होगी। वो ये वही शेप का बना है और वही साइज़ का बना हुआ है। नॉर्मली जो साइज़ आती है ना, वो वाली साइज़ साइज़ का ये कंटेनर बना हुआ है। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा सा है एक कंटेनर जो मार्केट में इजीली अवेलेबल है, ऑनलाइन भी अवेलेबल है और हम इसे बटर रखने के लिए यूज़ कर सकते हैं और चीज़ें ख़राब भी नहीं होती है और बटर का शेप ख़राब नहीं होता है। हम दूसरी चीज़ों में भी रख सकते हैं, लेकिन ये स्पेशली बटर रखने के लिए आता है। इसको बटर के लिए ना यूज़ करते हुए बहुत सारे यूजेस में भी इसे हम लेकर आ सकते हैं। अब चलते हैं दूसरे ऑर्गेनाइज़र के ऊपर, वो ये है। ये देखिए फ्रिज में बास्केट मैं प्रिफ़र करती हूँ रखना। क्यों? क्योंकि बहुत ही स्पेस सेविंग भी हो जाता है मेरे लिए। जैसे कि ये फ्रिज में देखिए दो बास्केट्स रखे हुए हैं, इसमें चीज़ें रखी हुई हैं। हाँ, इसमें नेमिंग नहीं किया है अभी तक, बट अगर आप नेमिंग कर लोगे ना तो बहुत ही आसानी हो जाता है, पता चल जाता है कि क्या चीज़ें कहाँ रखी हुई हैं और आराम से हम ले सकते हैं। तो फ्रिज में बास्केट रखना बहुत ही अच्छा आइडिया है एज अ organize करने के लिए आपके फ्रिज को। ये देखिए इसमें सारे पैकेट्स रखे हुए हैं, जो भी अलग-अलग चीज़ों के पैकेट्स हैं और इसमें सारे थोड़े बहुत फ्रूट्स और वेजिटेबल्स भी रखे हुए हैं। और यहाँ पर ये देखिए बास्केट अगर लगा हुआ है ना, रखा हुआ है, तो फ्रिज नीट एंड क्लीन भी लगता है और अगर आप चीज़ों को नेमिंग कर दो तो लेने में भी बहुत आसानी हो जाती है। और ये तो एक लिड वाला बास्केट है, अभी चीज़ें ज़्यादा है इसलिए लिड नहीं लग रही। और दूसरे बास्केट्स भी अवेलेबल है बहुत सारे जो फ्रिज को organize करने के लिए आ, काम आते हैं। हैंडल वाले बास्केट्स भी अवेलेबल हैं। अब ये एक ओपन बास्केट है, इसको organize किया है मैंने फ्रूट्स रख के। जो भी फ्रूट्स, ज़्यादा फ्रूट्स है तो एक दो फ्रूट्स नीचे रखे हुए हैं, बाकी सब रखा हुआ है मैंने इसके अंदर। और ये जैसे कि हम डेली इस्तेमाल करने में कौन से फ्रूट्स लेंगे वो हम बास्केट्स में रख सकते हैं, जो सबके नज़रों के सामने हो और पता हो कि हाँ ये सेक्शन में फ्रूट्स रखा हुआ है। आपको मैंने आगे बताया कि वो कंटेनर, और ये देखिए उससे बड़े साइज़ का कंटेनर है और इसमें मैंने रखा हुआ है कोरिएंडर लीव्स, हरा धनिया। टिश्यू पेपर में ऐसे कवर करके रखेंगे ना तो हरा धनिया बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। मैंने अपने पहले वीडियोस में बता के रखा हुआ है। तो इस तरीके से बास्केट की मदद से भी हम फ्रिज को अपने बहुत ही अच्छी तरीके से organize कर सकते हैं, नीट एंड क्लीन रख सकते हैं। तो I hope so ये वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा। आ रहा हो तो ज़रूर एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये है नेक्स्ट ऑर्गेनाइज़र, ये रिलेटेड टू वार्डरोब है। हम कबर्ड में कपड़े रख देते हैं, नए कपड़े पुराने कपड़े सब मिक्स हो जाते हैं और हमारा वार्डरोब हो जाता है क्लटरी। तो इसके लिए ये एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र है, मंगाया था मैंने ऑनलाइन, ठीक है। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसे स्पेशली साड़ी रखने के लिए बोलते हैं यूज़ करना, लेकिन मैं इसे क्लोथ भी दूसरे टाइप के जैसे कि शलवार कमीज़ हो गया, कुर्ते हो गए, वो भी रखने के लिए इस्तेमाल आप कर सकते हैं, क्योंकि आपका ये organize आप करोगे ना इस तरीके से कबर्ड तो नीट एंड क्लीन लगता है। और इस पे भी अगेन अगर आप नेमिंग कर दो तो फिर बहुत ही इजी होता है चीज़ें यूज़ करने में, इस्तेमाल करने में। तो इस तरीके से इस कबर्ड को मैंने organize किया हुआ है। ये सारे कपड़े जो हैं डेली यूज़ में नहीं होने वाले हैं, मैं डेली यूज़ में नहीं इस्तेमाल करते हैं इस कपड़ों को। तो इसको मैंने इस तरीके से स्टोर करके रखा हुआ है ऊपर वाले सेक्शन में कबर्ड के। और नेमिंग करना इसमें बाकी है, आप नेमिंग कर दो तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा कपड़ा रखा हुआ है। वैसे तो इसमें होता है प्लास्टिक का बना हुआ होता है कि आप देख लो कौन सा कपड़ा है, बट इसको बहुत ज़्यादा कपड़े थे, बहुत ज़्यादा ये ऑर्गेनाइज़र था, तो मैंने इसे ऐसे ही अंदर रख दिया है। बट अगर आप रखते हो तो आपको पता है कि इसमें क्या क्या रखा हुआ है, और अगर आप नहीं रखते तो आप नेमिंग कर दीजिए तो पता दूसरों को भी पता चल जाएगा कि कौन से में कौन सा कपड़ा क्लोथ रखा हुआ है। तो ये बेस्ट वार्डरोब ऑर्गेनाइज़र मुझे लगता है अपने कबर्ड को organize करने के लिए, या आप बास्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑर्गेनाइज़र ये है जो मैंने कबर्ड के साइड में रखा हुआ है। वैसे तो यहाँ पे मैंने ऐसी सारी चीज़ें रखी हुई है, जैसे कि डेली यूज़ के सामान मैंने इसके अंदर रखे हुए हैं, डियो है, क्लिप हो गया, या थोड़ी बहुत चीज़ें जो, जो मैं डेली यूज़ करती हूँ। ये ऑर्गेनाइज़र है ना कबर्ड के साइड में रहता है। ये देखिए मैंने आपको मेरे पिछले वीडियो में हाथ से बना के भी दिखाया था कपड़ों में कि कैसे आप इसे बना सकते हो, और उसके अंदर मैंने सारे किचन टॉवल organize किए थे। बट ये मार्केट से बाय किया हुआ है, आप चाहें तो हाथ से भी इसे बहुत आसानी से प्रिपेयर कर सकते हैं। मैं जल्द ही इसका स्टिचिंग DIY लेके आऊँगी मेरे चैनल पर। तो ये देखिए इस तरीके से बहुत ही चीप रेट में मिल जाता है, बहुत ही लो प्राइस में यह अवेलेबल है और आप इसे ख़रीद सकते हैं। और साइड में ऐसे आप इसे हैंग कर दें तो बहुत सारी चीज़ें इसमें organize हो जाती है। ये मैंने डेली पर्पज़ के लिए यूज़ किया है, इसलिए ये ऐसे रखा हुआ है। तो ये भी ऐसा टाइप का भी एक बेस्ट ऑर्गेनाइज़र है जो आप अपने घर में खुद भी बना सकते हैं, नहीं तो आप मार्केट से भी बाय कर सकते हैं। और ऑनलाइन भी बहुत ही इजीली अवेलेबल है, आप अमेज़ोन पे चेक करेंगे ना तो आपको ये बहुत ही इजीली अवेलेबल है, मिल जाएगा। तो चलते हैं हम नेक्स्ट अपने ऑर्गेनाइज़र के ऊपर। ये देखिए, ये आपको खुद से तो नहीं कर सकते, ये आपको किसी की हेल्प ही लेनी पड़ेगी। इस तरीके का ट्रायंगुलर शेप का अगर आप बनाओगे एक रैक ऐसा, मैं आप कितने भी इसमें रैक बना सकते हो। मैं इधर तो फोर लगे हुए हैं। ये एक बहुत ही अच्छा मुझे लगता है अपने घर को organize करने के लिए। क्यों पता है? क्योंकि इसमें ये साइड में रहता है और ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेता और हमारी सारी चीज़ें भी यहाँ पर रखी हुई होती हैं, तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हो। और ये जो किचन पेपर होता है ये भी बहुत ही यूज़फुल होता है किचन में, क्योंकि इसे आप बहुत ही तरीके से यूज़ कर सकते हैं। जैसे किचन साफ़ करना हो या बहुत सारी चीज़ें, तो ये भी अवेलेबल है डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ में, डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ में। अगर किचन पेपर नहीं यूज़ करना तो आप टिश्यू पेपर भी यूज़ कर सकते हो अपने किचन में और अपने किचन को क्लीन रख सकते हो। तो I think ये एक बेस्ट जो होता है किचन क्लीनिंग के लिए बेस्ट आइडिया है जो आप यूज़ कर सकते हो। और नेक्स्ट जो है वो भी किचन पेपर से ही रिलेटेड है आइडिया, वो ये कि किचन पेपर से हम बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, टिश्यू पेपर से हम बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। मेरे वीडियो पे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने के लिए मिलेगी मेरे चैनल पे। और नेक्स्ट है ये ये एक चीज़ है, इसका तो कोई नाम मैं नहीं बोल सकती, बट एक ब्रश है एक, ये बहुत ही काम का ब्रश है। इसे हम स्मॉल स्मॉल एरियाज़ होते हैं ना, उसको आराम से हम क्लीन कर सकते हैं और जो भी डर्ट होता है ना बहुत ही आराम से निकल जाता है। ये ऐसे ही मार्केट में मुझे मिल गया था, ऑनलाइन मैंने सर्च किया लेकिन मुझे दिखा नहीं। ये आप घर पे भी बना सकते हो। ये देखिए जो पाइपलाइन होती है हमारे किचन में, वहाँ पर बहुत डर्ट जमा हो जाते हैं, तो आप ऐसे करके देखिए कितना गंदा निकल गया ना, आराम से निकल जाता है। या हमारे विंडो के जो होते हैं स्लाइड के नीचे चीज़ें, वो भी गंदी होती है और कैसे साफ़ करें समझ ही नहीं आता। तो ये जो है ना एक बेस्ट है जो क्लीन कर सकते हैं आप। इसे सर्फ से भी डिप कीजिए और क्लीन कर दीजिए, बहुत अच्छी तरीके से क्लीन हो जाता है। अभी हमारे घर को organize रखने के लिए, क्लीन रखने के लिए हमारे घर में बहुत से वैरायटीज़ के शो पीस आते हैं। मेरा मानना ये है कि हमें उसे भी क्लीन करते रहना चाहिए। तो I hope so ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर मेरे वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ऐसी वीडियो आपको देखना पसंद है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.